यदि आपका मूड बार बार ख़राब होता है, आप ज़रा ज़रा सी बात पे चिढ़ जाते हैं और एक बात के आप पीछे पड़ जाते हैं, आपको बहुत जल्दी आ, मतलब एक इरिटेशन होती है, ऐसा लगता है कि आपको कुछ परेशानी हो जा हो गई है, फॉगी आप हो जाते हैं, आपकी memory जो है वो गड़बड़ा जाती है, आप चीज़ों को ध्यान नहीं कर पाते या फिर जनरेट नहीं कर पाते और आपके मूड में बहुत उतार चढ़ाव होते हैं, तो आप फिर ये समझ लीजिए कि आपका जो सेरोटोनिन हार्मोन्स है उसके सिक्रीशन में गड़बड़ है और सेरोटोनिन आपको फिर परेशान कर रहा है, क्योंकि सेरोटोनिन हार्मोन्स को हम मूड हार्मोन्स कह सकते हैं या मूड स्टेबलाइज़र कह सकते हैं इसको। हमारे बॉडी के अंदर सेरोटोनिन हार्मोन्स है जो कि काफ़ी हद तक हमारे अपने व्यवहार, हमारे अपने mood, depression, anxiety, insomnia, OCD, OCD मतलब ऑब्सेसिव हो जाना, एक ही बात को पकड़ के उस पर लगे रहना, प्लस कुछ केसेस में देखा जाता है कि ये स्ट्रेस और फियर साइकोसिस डेवलप कर देता है। तो आपको ज़रूरत इस बात की है कि सेरोटोनिन आपकी बॉडी में ना बहुत ज़्यादा हो ना बहुत कम हो, क्योंकि सेरोटोनिन का ज़्यादा रिलीज़ होना भी नुकसानदायक है और सेरोटोनिन का यदि बहुत कम सिक्रीशन होता है तो भी नुकसानदायक है। आप ये मान लीजिए कि आपके दिमाग के अंदर जो आपके न्यूरॉन्स का और जो आपके सेल्स का फंक्शन है, यानी जो ब्रेन के अंदर कोऑर्डिनेशन है केमिकल्स का, हार्मोन्स का, neurotransmitters का, उसको इस्टेब्लिश करने में सेरोटोनिन एक डायरेक्टली बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और यदि आपका सेरोटोनिन हार्मोन्स का सिक्रीशन नॉर्मल नहीं होगा तो आपका दिमागी स्वास्थ्य नॉर्मल नहीं हो सकता। फिर आप कितनी दवाई खा लें, कुछ भी कर लें, ये कुछ समय के लिए आपको राहत मिलेगी, लेकिन उसके बाद फिर आप दोबारा से बीमार फील करेंगे और ये सिम्टम्स आपके डे बाय डे बढ़ेंगे और आप एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में पड़ जाएंगे। तो यदि आपको उस तरह का कोई सिम्टम्स है, कोई ऐसी आदत है, बहुत लो फील करते हैं, आपको गिल्ट रहता है, आपके पास वो एनर्जी नहीं होती और आप डिसिप्लिन नहीं रह पाते, तो फिर ये मान लीजिए कि आपके ऊपर सेरोटोनिन ने एक अटैक कर दिया है और सेरोटोनिन हार्मोन्स ने आपको फिर अपना गुलाम बना लिया है। तो उससे फिर आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है और आपको एक नॉर्मल प्रोसेस में जाने की ज़रूरत है। तो अब हम बात करेंगे कि आखिर सेरोटोनिन जो हार्मोन्स है उसके सिक्रीशन को नॉर्मलाइज कैसे किया जाए और हम कैसे इसके बैड इफ़ेक्ट से बच सकते हैं। आ, बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा कुछ परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आ, सबसे पहली बात यह है कि कुछ ऐसे नेचुरल मेथड हैं, आ, आपको कोई दवाई लेने की आवश्यकता नहीं है, किसी फिजिशियन के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई एक्स वाई जेड चीज़ नहीं करनी है। कुछ चीज़ें हैं जो आपको खुद से करनी है, यानी आपको अपने सेरोटोनिन को खुद ही नॉर्मलाइज करना है, आपको खुद ही अपना डॉक्टर बनना है। आपको हम कुछ टिप्स देते हैं वो खुद ही फॉलो करनी है और आप खुद से ही ठीक हो जाएंगे।
इसके हार्मोन्स को रेगुलेट करने में आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो आ, जो चीज़ें हम बताते हैं उनको आप ध्यान से समझिए और अपनी लाइफ में फिर उनको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए। Then you see the change within a thirty days. आप एक ड्रामेटिकल पॉजिटिव चेंज महसूस करेंगे और आपकी health बहुत अच्छे से सस्टेन स्टेबल होगी और आप फील करेंगे नॉर्मली और आप हैप्पी भी फील करेंगे इसके बाद। आ, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आ, मैं as a consulting physician last 18 year से साउथ दिल्ली छतरपुर में प्रैक्टिस कर रहा हूँ और आ, मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं एजुकेट कर पाऊँ आप लोगों को, आप प्रिवेंट कर पाएँ बीमारी को, अवेयर हो पाएँ और बीमारी से बचें। और यदि आपको कुछ इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप परेशान ना हो, नेचुरली उसको ठीक कर पाएँ। लेकिन फिर भी आपको कोई सिम्टम्स रहता है और आपको कोई CONSULTATION चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, clinic पे आके मिल सकते हैं, ऑनलाइन APPOINTMENT ले सकते हैं। तो ये आ, सब है। इसके बाद अब हम बात करेंगे कि कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिन्हें करके हम इसको स्टेबलाइज कर सकते हैं। सबसे पहली बात है फिजिकल एक्टिविटीज़। फिजिकल एक्टिविटीज़ आपके हार्मोन्स के सिक्रीशन को, आपके सेरोटोनिन के सिक्रीशन को, आपके माइंड बॉडी और आपके इमोशनल सेंटर के कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है और आपकी फिजिकल एक्टिविटीज़ से सेरोटोनिन हार्मोन्स के सिक्रीशन को स्टेबलाइज करने में काफ़ी मदद करता है। और यदि आपको कम सिक्रीट हो रहा है तो उसके सिक्रीशन को ये बढ़ाता है। तो फिजिकल एक्टिविटीज़ में आप डांस कर सकते हैं, आप रनिंग कर सकते हैं और आप स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, आप योगिक व्यायाम कर सकते हैं या फिर आप एरोबिक्स कर सकते हैं, इवन आप जिमिंग भी कर सकते हैं। लेकिन आप मेक श्योर करें कि हल्के वेट से आप लंबी एक्सरसाइज करें तो उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। आ, दूसरे लेवल पे है नेचर नेचर एक्सपोजर, यानी आप नेचर के साथ ज़रूर जुड़िए। यानी मेरा कहने का मतलब है कि एटलीस्ट 40 टू 60 मिनट्स आप नेचर के साथ रहिए, नेचर में रहिए, प्लांट्स के बीच में रहिए, सनलाइट में रहिए, तो ये आपके सेरोटोनिन को सिक्रीट करने में काफ़ी मदद करता है। उसके बाद आता है नेचुरल diet, यानी फूड। आप जितना नेचर नेचुरल फूड खाएंगे, जितना फ्रेश फूड खाएंगे, जितना वेजिटेबल फ्रूट्स लेंगे, उतना आपका सेरोटोनिन ज़्यादा सिक्रीट होगा, नॉर्मलाइज होगा और उसके आपको पॉजिटिव फ़ायदे होंगे। एग, मटन, अल्कोहल, स्मोकिंग, ये सब आपके सेरोटोनिन का दुश्मन है, ये सब आपको नहीं लेना है। इसके बाद आता है पॉजिटिव माइंडसेट। पॉजिटिव माइंडसेट का मतलब है कि आप पॉजिटिव रहें, प्रेजेंट में रहें, पीछे जो हुआ उसको भूल जाएं, आने वाले कल के बारे में बहुत ज़्यादा ना सोचें, क्योंकि ना कोई परफेक्ट है ना कोई खुदा है, हम सब प्लस माइनस हैं। सबसे अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है। कभी हम अच्छा करते हैं, कभी हम बुरा करते हैं, कभी हम बहुत एक्सीलेंट करते हैं, कभी हम बहुत बुरा करते हैं। ये एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के साथ जुड़ी हुई चीज़ें हैं जो कि आपको एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग बनाती हैं। तो इन सबको पॉजिटिव मानिए, प्लस आगे बढ़िए। गिल्ट की फीलिंग डेवलप ना होने दें अपने अंदर। कई बार देखा गया है तो बहुत सारे लोग एक गिल्ट में पड़ जाते हैं और वो एक रिपीटेड ऑब्सेसिव हो जाते हैं उससे कि मेरे से गलत हो गया, मेरे से क्राइम हो गया, मैंने किसी को मार दिया, मैंने किसी को बचा लिया। ऐसा कुछ होता नहीं है। हम सब एक माध्यम है, हम सब की अपनी एक ड्यूटी है, हम सब का अपना एक कर्मा है, हम सब उसको करने की कोशिश करते हैं, but due to some different reason, different conditions, उसके पीछे एक कुछ ना कुछ कारण होते हैं कि हमसे कुछ अच्छा भी होता है और जैसे अच्छा होता है वैसे कुछ बुरा भी हो जाता है। तो प्लीज़ आप अपने को सबसे पहले नॉर्मल कंसीडर करिए और अपने को एक्सेप्ट करिए और कंडीशन को एक्सेप्ट करिए। तो ये एक पॉजिटिव माइंडसेट से भी आपका सेरोटोनिन का सिक्रीशन बढ़ते बढ़ेगा, ये नॉर्मलाइज होगा और ये बॉडी के दूसरे हार्मोन्स और केमिकल को नॉर्मलाइज करेगा, जिससे कि आपका मूड का रिएक्शन और बॉडी का रिएक्शन नॉर्मल होगा। उसके बाद आता है breathing exercise. Breathing exercise serotonin के सिक्रीशन में एक डायरेक्टली रोल प्ले करता है। तो डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज से बहुत बड़े फ़ायदे होते हैं। आप डीप ब्रीथिंग करें और अल्टरनेट नेज़ल ब्रीथिंग करें, ये बहुत हेल्पफुल है आपके लिए। ये आप खुद से कर सकते हैं, इसमें कोई सुपरवाइज ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है। आप लंबा सांस लें, लंबा सांस छोड़ें और जब आप जॉगिंग करते हैं या वॉकिंग करते हैं तो आप नेज़ल ब्रीथिंग करें, माउथ क्लोज रखें और डीप ब्रीथिंग करें, that is very much helpful. उसके बाद आता है कि कोई भी आप फोकस्ड अटेंशन या आप फोकस अटेंशन से मेरा मतलब है कि आप किसी भी चीज़ को देखें, टकटकी लगा के देखें, टू टू फाइव मिनट आप किसी भी एक ऑब्जेक्ट को देखें, फोकस अटेंशन से भी बहुत बड़े फ़ायदे होते हैं। प्लस मेक श्योर करें कि आप फूड टाइम से लें, पूरी नींद लें और पॉजिटिव रहें, खुश रहें और गॉड को और नेचर को थैंक्स बोलें, क्योंकि जो भी अच्छा बुरा हमारे साथ है वो हमें एक नॉर्मल कंप्लीट ह्यूमन बीइंग बनाएगा और वो प्रोसेस, वो प्रक्रिया हमें मजबूत बनाएगी, एक बेटर बैलेंस ह्यूमन बीइंग बनाएगी। Thank you very much and take care yourself.